दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ bid price क्या होता है, ask price क्या होता है, ये दोनों में क्या डिफरेंसेस है, इससे रिलेटेड और भी बातें इस वीडियो में हम करेंगे। तो ये वीडियो आप स्टार्टिंग से लेके एंड तक पूरा देखिएगा। चलिए फिर से वीडियो शुरू करते हैं। शेयर मार्केट में जो बाइंग और सेलिंग होती है उसमें बार्गेनिंग होती है। जिस तरीके से सब्जी मार्केट में बार्गेनिंग होती है, सब्जी मार्केट में हम जाते हैं, बोलते हैं भैया ये सब्जी कितने की है, वो बोलता है कि सौ रुपये किलो। हम बोलते हैं कि नब्बे रुपये में दे दो, वो बोलता है कि नब्बे में नहीं आएंगी, नाइन्टी फाइव रुपीज़ में आएंगी। तो जब तक यहाँ पे क्या होगा, जब तक बायर अपना भाव बढ़ा नहीं लेगा या फिर सेलर अपना भाव कम कर नहीं लेगा, कहने का मतलब है कि बायर और सेलर का प्राइस जब तक मैच नहीं हो जाएगा तब तक उनका सौदा होता नहीं है। ठीक उसी तरीके से दोस्तों stock market में भी होता है। stock market में एक बायर होता है, दूसरा सेलर होता है, कि दोनों के अपने भाव होते हैं। बायर का एक भाव रहेगा, सेलर का एक भाव रहेगा। बायर बोलेगा मुझे हंड्रेड रुपीज़ में खरीदना है, सेलर बोलेगा मुझे एक सौ पाँच रुपये में बेचना है। तो जब तक बायर अपना भाव बढ़ा नहीं लेता, सेलर अपना भाव कम कर नहीं लेता, ये दोनों का भाव, बायर और सेलर का भाव जब तक मैच नहीं हो जाता तब तक उनका ट्रेड नहीं होता है। वो दोनों वहाँ पे खड़े रहते हैं, ठीक है, और बार्गेनिंग करते हुए दोनों वहाँ पे खड़े रहते हैं, स्क्रीन पे हमें दिखाई देते हैं। जब दोनों का भाव मैच हो जाएगा तो उनका वहाँ पे ट्रेड हो जाता है। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि bid price क्या होता है। बिड मतलब होता है बोली और बिडिंग मतलब होता है बोली लगाना। मतलब शेयर मार्केट में जो बाइंग और सेलिंग होती है उसमें बायर जो होता है वो बोली लगाता है कि मुझे इस भाव पर शेयर खरीदना है। तो bid price मतलब एक ऐसा प्राइस जिस प्राइस पर बायर शेयर खरीदना चाहता है, वो बायर का भाव होता है। Bid price जो होता है बायर डालता है, बायर के तरफ से वो भाव जाता है, बायर उस पर्टिकुलर भाव पर शेयर खरीदना चाहता है। Bid price मतलब आप सिंपल बोल सकते हो कि वो बायर का भाव है, बायर उस पर्टिकुलर भाव पर शेयर खरीदना चाहता है। अब दोस्तों ask price देख लेते हैं। आस्क का मतलब होता है पूछना। तो सेलर बायर से पूछता है कि क्या आप इस भाव पर शेयर लोगे, बायर से पूछता है, तो वो वाला जो भाव होता है ask price, वो सेलर का भाव होता है। Ask price जो होता है वो सेलर डालता है। Ask price मतलब एक ऐसा भाव जिस भाव पर सेलर अपना शेयर बेचना चाहता है। तो सिंपल दो भाव हैं, एक है bid price, दूसरा है ask price. Bid price मतलब बायर का भाव और ask price मतलब सेलर का भाव। ये दोनों भाव जो होते हैं वहां पे खड़े रहते हैं, दोनों बार्गेनिंग करते रहते हैं। जब तक दोनों का भाव मैच नहीं हो जाता तब तक उनका ट्रेड नहीं होता है। दोस्तों अब अलग-अलग टर्मिनल पे आपको अलग-अलग लिखा दिखाई दे सकता है। कोई टर्मिनल पे आपको लिखा दिखाई देगा bid price ask price, कोई टर्मिनल पे आपको लिखा दिखाई देगा बाय प्राइस सेल प्राइस, कोई टर्मिनल पे आपको लिखा दिखाई देगा bid price ऑफर प्राइस। तो ये सबका मतलब एक ही है। आप सिंपल ध्यान में रखिए, जो पहला भाव होता है वो बायर का भाव होता है और दूसरा भाव जो होता है वो सेलर का भाव होता है। जनरली ऐसा होता है। और बायर का जो भाव रहेगा वो कम रहेगा, सेलर का भाव जो रहेगा वो ज़्यादा रहेगा, क्योंकि ऑब्वियस बात है ये बायर कम भाव पे शेयर खरीदना चाहेगा और सेलर ज़्यादा भाव पे शेयर बेचना चाहेगा, इसीलिए बायर का भाव आपको छोटा दिखाई देगा और सेलर का भाव आपको बड़ा दिखाई देगा। तो पहला भाव बायर का रहेगा मतलब bid price रहेगा, दूसरा भाव सेलर का रहेगा मतलब ask price रहेगा। दोस्तों bid price और ask price के बीच में जो डिफरेंस होता है उस डिफरेंस को bid ask spread बोला जाता है।
अभी मान लो बायर खड़ा है सौ रुपये पे और सेलर खड़ा है एक सौ पाँच रुपये पे, तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है, पाँच रुपये। तो इसका bid ask spread हुआ पाँच रुपये। तो इस तरीके से bid ask spread इससे बोला जाता है। जो भी डिफरेंस रहेगा बायर और सेलर के भाव में वो रहेगा bid ask spread. अब ये वाली स्क्रीन देखिए आप, ये हिंदुस्तान जिंक का मार्केट डेप्ट है जिसमें आपको बायर और सेलर खड़े दिखाई दे रहे हैं। तो बायर खड़ा है दो सौ दस रुपये पैंतालीस पैसे पे और सेलर खड़ा है दो सौ दस रुपये पचपन पैसे पे। तो ये दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है, दस पैसे का डिफरेंस है। तो इसका bid ask spread हुआ दस पैसे। तो इस तरीके से बायर और सेलर आपको खड़े दिखाई देते हैं और उन दोनों के बीच का जो भी डिफरेंस रहेगा वो रहेगा bid ask spread. दोस्तों जो हाई लिक्विड शेयर होते हैं, मतलब जो शेयर में हाई लिक्विडिटी होती है उसमें bid ask spread बहुत कम होता है, मतलब बायर और सेलर के भाव में जो डिफरेंस है वो बहुत कम होता है। और जो शेयर में लिक्विडिटी कम होती है, जिसमें सौदे कम हो रहे हैं, वॉल्यूम कम हो रहा है, लिक्विडिटी कम है, तो उसमें आपको bid ask spread ज़्यादा दिखाई देगा। मतलब बायर के भाव में और सेलर के भाव में डिफरेंसेस आपको ज़्यादा दिखाई देगा। जैसे कि ये वाला मार्केट डेप्ट आप देख रहे हो जिसमें हिंदुस्तान जिंक का मार्केट डेप्ट है, तो इसमें देखिए bid ask spread देखिए कितना कम है, सिर्फ दस पैसे का है। दो सौ दस रुपये पैंतालीस पैसे पे बायर खड़ा है, दो सौ दस रुपये पचपन पैसे पे सेलर खड़ा है, तो दस पैसे का ही इनका डिफरेंस है, क्योंकि ये लिक्विड शेयर है, हाई लिक्विड शेयर है, इसमें लिक्विडिटी अच्छी है, इसीलिए इसमें डिफरेंस बहुत कम है। अब ये वाली स्क्रीन देखिए, ये निफ्टी का कॉल है, उसकी ये मार्केट डेप्ट है, तो इसमें बायर देखिए कितने 47 पे खड़ा है और सेलर 53.70 पैसे पे खड़ा है, तो इतना ज़्यादा डिफरेंस है क्योंकि इसमें लिक्विडिटी कम है। तो जहां लिक्विडिटी कम रहेंगी वहां पे डिफरेंसेस बढ़ जाता है। दोस्तों स्क्रीन पर जनरली आपको टॉप फाइव बायर्स दिखाई देंगे और टॉप फाइव सेलर्स दिखाई देंगे। Generally most of the terminal पे इसी तरीके का सीन दिखता है आपको, top five buyers and top five sellers. But Zerodha आपको टॉप ट्वेंटी बायर्स दिखाता है और टॉप ट्वेंटी सेलर्स दिखाता है। तो ये फैसिलिटी जीरोधा में आपको मिलती है। दोस्तों मार्केट डेप्थ में आप देखोगे तो बायर जो खड़े रहते हैं वो डिसेंडिंग ऑर्डर में खड़े रहते हैं और सेलर जो खड़े रहते हैं वो असेंडिंग ऑर्डर में खड़े रहते हैं। अब बायर डिसेंडिंग ऑर्डर में खड़े हैं, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब सबसे बड़ा पहले, बड़े से शुरू होके छोटा, ठीक है। तो वो वाला बायर जिस बायर को सबसे ज़्यादा भाव पर शेयर खरीदना है वो पहले नंबर पर खड़ा रहेगा, और वो वाला बायर जिस बायर को सबसे कम भाव पर शेयर खरीदना है वो लास्ट नंबर पर खड़ा रहेगा। तो इसीलिए जब आप स्क्रीन पे देखते हो तो पहले नंबर पे जो बायर खड़ा रहता है वो सबसे ज़्यादा भाव पर शेयर खरीदना चाहता है, इसीलिए वो पहले नंबर पर खड़ा है। और सेलर जो होते हैं वो असेंडिंग ऑर्डर में खड़े रहते हैं। असेंडिंग ऑर्डर मतलब छोटे से शुरू होकर बड़े तक जाएंगे। तो सेलर असेंडिंग ऑर्डर में खड़े, तो वो वाला सेलर जो सबसे कम भाव पर अपना शेयर बेचना चाहता है वो पहले, पहले नंबर पर खड़ा रहता है, और वो वाला वो वाला सेलर जो सबसे ज़्यादा भाव पर अपना शेयर बेचना चाहता है वो लास्ट नंबर पर खड़ा रहेगा, लाइन में सबसे आखिर में वो खड़ा रहेगा। तो इस तरीके से ये इनके ऑर्डर रहते हैं। तो आपको जब भी कोई शेयर खरीदना है, मतलब बायर जो भाव पे शेयर डाल के रखा है और आपको भी खरीदना है, तो बायर के ऊपर वाला भाव आप डाल दीजिए तो आप पहले नंबर पे आ जाओगे उस, उसको पीछे करके।
सेलर जो पहले नंबर पर खड़ा है, आप अपना शेयर बेचना चाहते हो तो सेलर ने जो भाव डाल के रखा है उससे कम भाव आप डाल दीजिए, पहले नंबर पर जो खड़ा है तो आप पहले नंबर पर आ जाओगे। तो इस तरीके से बायर हमेशा आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में खड़े दिखाई देंगे और सेलर जो है वो असेंडिंग ऑर्डर में खड़े दिखाई देंगे। अब ये वाली स्क्रीन आप देखिए हिंदुस्तान जिंक की है, इसमें बायर देखिए डिसेंडिंग ऑर्डर में खड़े हैं, दो सौ दस रुपये पैंतालीस पैसे पे जो बंदे को शेयर खरीदना है वो पहले नंबर पर है, फिर दो सौ दस रुपये पैंतीस पैसे पे जिसको खरीदना है वो सेकंड नंबर पे, तीस पैसे वाला थर्ड नंबर पे, पच्चीस पैसे वाला फोर्थ नंबर पे, ट्वेंटी पैसे वाला और नीचे पाँचवें नंबर पे। तो इस तरीके से देखिए जिसका सबसे बड़ा भाव है वो पहले नंबर पर खड़ा है, जिसका सबसे छोटा भाव है वो आखिर में खड़ा है। और सेलर, सेलर साइड में आप देखोगे तो जिस सेलर को सबसे कम भाव पर शेयर बेचना है, जैसे कि लिखा है दो सौ दस रुपये पचपन पैसे पे, तो वो पहले नंबर पर खड़ा है, और साठ पैसे वाला सेकंड नंबर पे, पैंसठ पैसे वाला थर्ड नंबर पे, सत्तर पैसे वाला फोर्थ नंबर पे, अस्सी पैसे वाला फिफ्थ नंबर पे। मतलब वो वाला सेलर जिसे सबसे ज़्यादा भाव पे शेयर बेचना है, दो सौ दस रुपये अस्सी पैसे पे बेचना है, वो लास्ट में खड़ा है। तो इस तरीके से इनका ऑर्डर डिसाइड होता है। और आप नीचे अगर देखोगे, यहाँ पे नीचे और लिखा है कि व्यू ट्वेंटी डेप्थ, तो वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो और नीचे आपको देखने को मिलता है। तो ज़ीरोधा ये फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, but generally most of the terminal पे आपको top five buyers and top five sellers दिखाई देते हैं। और बायर और सेलर का भाव जब मैच हो जाता है तो उस भाव पर ट्रेड हो जाता है, ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाता है। और जिस भाव पर ट्रेड होता है उस भाव को हम लास्ट ट्रेडेड प्राइस बोलते हैं, या फिर हम उसको करंट मार्केट प्राइस भी बोल सकते हैं। ये वाली स्क्रीन आप देखिए, इसमें बायर डिसेंडिंग ऑर्डर में खड़े हैं, सबसे बड़ा जो है वो पहले नंबर पर खड़ा है सौ रुपये वाला, फिर सेकंड नंबर पे ninety nine, ninety eight, ninety seven, ninety six, इस तरीके से, इस तरीके से खड़े हैं। सेलर जो खड़े हैं वो असेंडिंग ऑर्डर में खड़े हैं, एक सौ एक वाला पहले नंबर पे, एक सौ दो वाला, फिर एक सौ तीन, एक सौ चार, एक सौ पाँच, तो इस एक सौ पाँच इस तरीके से खड़े हैं। तो अभी देखिए यहाँ पर अगर आपको शेयर खरीदना है और आग, अगर आप अपना बाय ऑर्डर सौ रुपये या सौ रुपये से नीचे लगाओगे तो आपका ऑर्डर पेंडिंग रहेगा, आपका ऑर्डर पेंडिंग बन जाएगा, क्योंकि सौ रुपये पे ऑलरेडी बायर खड़ा है। आप भी सौ रुपये पे खरीदना चाहते हो तो ऑर्डर तो आपका पेंडिंग बनने ही वाला है, क्योंकि वो खुद पेंडिंग में है सौ रुपये वाला। तो आप अगर सौ पे लगाओगे या सौ से नीचे कोई भी रेट डालोगे तो आपका ऑर्डर पेंडिंग ही बनने वाला है। बट अगर आप बाय ऑर्डर एक सौ एक रुपये पे लगा दोगे अभी तुरंत, तो आपका ऑर्डर तुरंत एग्जीक्यूट हो जाएगा, क्योंकि सेलर एक सौ एक रुपये पे खड़ा है, एक सौ एक रुपये पे बेचने के लिए खड़ा है, और आप भी अगर एक सौ एक रुपये पे बाय का ऑर्डर प्लेस कर दोगे तो आपका तुरंत ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। या एक सौ एक के ऊपर का भी भाव आप डालोगे, एक सौ दो भी भाव आप डालोगे तो भी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, एक सौ तीन भी डालोगे तो भी आपका ऑर्डर इमीडिएटली एग्जीक्यूट हो जाएगा। अच्छा, इसका ये मतलब नहीं है कि आपने मान लो एक सौ तीन रुपये का, अ, बाय का ऑर्डर प्लेस किया तो आपका एक सौ तीन रुपये पे शेयर आपको बाय आप, आपको मिलेगा, नहीं, बिल्कुल नहीं, आपको शेयर एक सौ एक रुपये पर ही मिलेगा, भले ही आपने एक सौ तीन रुपये का ऑर्डर प्लेस किया, क्योंकि सिस्टम ही कुछ इस तरीके से बना हुआ है, जो बेस्ट बाय प्राइस होता है उसी पे, अ, आपको शेयर खरीदना होता है, और जो बेस्ट सेल प्राइस होता है उसी पे आपको शेयर बेचना होता है। तो ऐसा नहीं होगा कि आपने बाय अगर सौ रुपये भाव है और एक सौ दस रुपये का बाय का ऑर्डर आपने प्लेस किया तो आपको एक सौ दस रुपये में शेयर मिलेगा, नहीं, जो भी बेस्ट सेलर खड़ा रहेगा उसका जो भाव रहेगा उसी पर आपको शेयर मिलेगा। तो यहाँ पर एक सौ एक रुपये में ही आपको शेयर मिलने वाला है।
अब सेल ऑर्डर का देख लेते हैं। अगर आप सेल ऑर्डर एक सौ एक रुपये या उसके ऊपर के भाव में डालोगे तो आपका ऑर्डर पेंडिंग बन जाएगा, क्योंकि एक सौ एक रुपये में ऑलरेडी सेलर खड़ा है, आप भी एक सौ एक डाल रहे हो तो आपका ऑर्डर पेंडिंग बन जाएगा। और उसके ऊपर का डालोगे तो भी पेंडिंग ही बनने वाला है, क्योंकि दो एक सौ दो वाले, एक सौ तीन वाले वो भी तो पेंडिंग में ही खड़े हैं। तो एक सौ एक रुपये या उसके ऊपर का भाव अगर आपका जाता है सेल का ऑर्डर तो वो ऑर्डर पेंडिंग रहेगा। और अगर सेल का ऑर्डर आप सौ रुपये पे डालते हो तो आपका तुरंत सेल का ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, क्योंकि सौ रुपये पे बायर खड़ा है, आपका तुरंत आपको वो शेयर आपका सेल हो जाएगा। सौ रुपये डालोगे तो, तो भी तो तुरंत आपका सेल हो जाएगा। सौ के नीचे जो भी भाव आप डालोगे, नाइन्टी नाइन भी डालोगे, नाइन्टी एट भी डालोगे, तो भी तुरंत आपका शेयर सेल हो जाएगा। कौन से भाव पे? सौ रुपये पर ही होगा, ठीक है, नीचे के भाव पर नहीं होगा। तो इस तरीके से दोस्तों बाइंग और सेलिंग होती है, बायर खड़े रहते हैं, सेलर खड़े रहते हैं, उन दोनों के बीच में इस तरीके से ये बार्गेनिंग चलते रहती है और जब उनका प्राइस मैच हो जाता है तब वो ऑर्डर एग्जीक्यूट होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको काफ़ी आसान लैंग्वेज में समझाने की कोशिश की है कि Bid Price क्या होता है, Ask Price क्या होता है, ये दोनों में क्या डिफरेंस होता है, और मुझे उम्मीद है कि आपको काफ़ी कुछ समझने और सीखने को मिला होगा। This is Imran Sheikh signing off.